Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में आप पढ़ेंगे Interrogative sentence. ये Interrogative sentence is am are के हैं। Interrogative sentence का मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य। तो Interrogative sentence बनाने का क्रम क्या होता है? सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द लगता है, उसके बाद is am are, फिर कर्ता, not. Not a bracket में इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि यदि नहीं आएगा वाक्य में, यदि नहीं लिखा हुआ है तो नॉट लगा देंगे, और नहीं यदि नहीं आया है तो हम नॉट नहीं लगाएंगे। इसके बाद आएगा पूरक और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इसे विशेष ध्यान रखना पड़ता है, प्रश्नवाचक वाक्यों में क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चन मार्क लगाना भूल जाते हैं। तो प्रश्नवाचक वाक्य कैसे बनाएंगे? प्रश्नवाचक वाक्य दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं सिंगल Interrogative sentence, एक होते हैं डबल Interrogative sentence. दोनों को मैंने एक साथ लिखा है और उसे इसी दोनों प्रकार के वाक्यों को इसी क्रम से बनाया जा सकता है। जैसे क्या तुम भूखे हो, यदि वाक्य क्या से शुरू होता है तब वाक्य में लगाएंगे is am are, फिर कर्ता, उसके बाद नॉट यदि आया तो, मतलब यहाँ से शुरू करें करेंगे यदि वाक्य क्या से शुरू हुआ है तो। जैसे क्या तुम, अब इसमें कर्ता क्या है तुम, तो तुम के अनुसार सहायक क्रिया आर आती है तो सबसे पहले हम आर लगा देंगे, ये वाला आर, यानी कि आर आर लगा दिया। उसके बाद कर्ता, कर्ता है तुम यानी कि यू। इसके बाद क्या है, नहीं, इस वाक्य में नहीं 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 आया है तो नॉट नहीं लगाएंगे। इसके बाद आया है पूरक, भूखे, भूखे यानी कि hungry, H U N G R Y. Question mark, are you hungry, क्या तुम भूखे हो, are you hungry. इसके बाद अगला sentence है वह कहाँ है, तो इसमें आ गया प्रश्नवाचक शब्द, तो क्रम तो वही रहेगा लेकिन इसमें क्या है कि सबसे आगे प्रश्नवाचक शब्द को रख देंगे। जैसे कहाँ आया है तो सबसे पहले इस कहाँ की स्पेलिंग लगेगी, कहाँ यानी कि वेयर। और अब इसमें कर्ता क्या है, वह, वह यानी कि ही, तो ही के अनुसार क्या लगता है, इज। तो प्रश्नवाचक शब्द के बाद इज लगता है, यानी कि वेयर के बाद क्या लगेगा, इज। अब इसके बाद कर्ता क्या है, इसमें है वह, यानी कि ही, वेयर is ही, बस इतना ही बन चुका है ये।
तो प्रश्नवाचक शब्द लगता है सबसे पहले। अब प्रश्नवाचक शब्द आपको याद होना चाहिए। तो ये है प्रश्नवाचक शब्द ग्यारह, और ये आपको याद करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप Interrogative sentence की इंग्लिश बना सकते हो। What W H E T what means क्या, W H E N when means कब, W H E R E where means कहाँ, W H Y why means क्यों, W H O who means कौन या किसने, W H O M whom means किसे किसको, H O W how means कैसे या किस प्रकार, H O W M A N Y how many कितना कितनी कितने संख्या के लिए। संख्या का मतलब है ऐसी चीज़ों के लिए जिसे हम गिन सकते हैं, जैसे कितने पेन, तो पेन पेन को गिना जा सकता है एक दो तीन करके, तो कितने पेन की अंग्रेजी क्या आएगी, how many pens. जैसे कितने लड़के, लड़कों को गिना जा सकता है तो कितने लड़कों की स्पेलिंग होगी how many boys या how many girls, इस प्रकार से। और how much, how much means भी होता है कितना, कितना कितनी कितने, लेकिन ये होता है मात्रा के लिए। मात्रा में वे चीज़ें आती हैं जिन्हें लीटर में नापा जाता है, जैसे पानी, कितना पानी यानी कि how much water, कितना दूध how much milk, इस प्रकार से इनका use होता है। Which W H I C H which means कौन सा कौन सी कौन से, W H O S E whose means किसका किसकी किसके, इस प्रकार से इनका use होगा। अब हम exercise देखते हैं इनकी। जैसे पहला sentence है, क्या दिनेश भूखा है, तो क्या से शुरू हुआ है तो सबसे पहले Is लगेगी दिनेश के अनुसार, फिर कर्ता is Dinesh, करता है दिनेश, और भूखा की hungry, is Dinesh hungry question mark. अगला है क्या तुम विद्यार्थी हो, अब इसमें करता है तुम यानी कि यू, यू के अनुसार शुरू में क्या लग जाएगा Are ई are और करता यू. विद्यार्थी यानी कि आ, आ student, are you are student. क्या वह मूर्ख है, तो Is वह यानी कि ही, मूर्ख यानी कि a fool question mark, is he a fool. इसको एक्चुअली ऐसे भी बनाया जा सकता है, is he foolish. Foolish actually ये एडजेक्टिव है तो इसके आगे ए नहीं लगेगा, फूल एक नाउन है तो इसके साथ ए का use किया जाएगा। अगला sentence देखते हैं, क्या तुम्हारे पापा डॉक्टर हैं? तो इसमें कर्ता क्या है? तुम्हारे पापा। तो तुम्हारे पापा के अनुसार लगेगी is your father. जो क्रिया is आई है ये फादर के अनुसार आई है। अब क्या तुम्हारे पापा डॉक्टर हैं, इसमें पापा यानी कि जो फादर हैं वो एक वचन है तो उसके अनुसार is लगा है, ये योर के अनुसार नहीं। Your father मतलब तुम्हारे पापा, अब तुम्हारे पापा तो एक वचन है ना तो is लगेगा। वैसे यू के साथ आर आता है, योर के अकॉर्डिंग नहीं आएगा ऐसा। योर किसी के साथ में रहता है, जैसे your father, तो your father पूरा तो एक वचन हो गया तो is लगेगा। Is your father doctor की a doctor, is your father a doctor. इसके बाद क्या वह चतुर है, तो क्या लगा है शुरू में, तो is, वह यानी कि ही, और चतुर, चतुर की clever, is he clever question mark. अगला है तुम कहाँ हो, प्रश्नवाचक शब्द पहले आ जाएगा तो कहाँ यानी कि वेयर। अब करता है तुम तो आर लगेगी, फिर यू, पहले क्रिया लगती फिर कर्ता लगता है इसमें, Interrogative में ऐसा होता है। क्या तुम आलसी नहीं हो, तो कर्ता तुम है तो शुरू में क्या लगेगा आर, फिर कर्ता तुम यानी कि यू और नहीं यानी कि नॉट। आलसी की क्या होगी यहाँ पे lazy, L A Z Y, are you not lazy. Next है तुम्हारी बहन का क्या नाम है, तो क्या इसमें प्रश्नवाचक शब्द आ गया क्या, जब क्या बीच में लगा रहता है तो उसकी हम स्पेलिंग आगे रखते हैं व्हाट, और जब आगे लगा हुआ हो तो हम क्या की कोई स्पेलिंग नहीं लगाते हैं, बल्कि वहाँ पर सहायक क्रिया is am are लगा देते हैं व्हाट. इसके बाद is, इसके बाद है तुम्हारी बहन का नाम, तुम्हारी बहन का नाम what is, अब तुम्हारी बहन फिर का, उसके बाद है नाम, तो पहले नाम की आएगी the name, फिर का की यानी कि of, तुम्हारी बहन यानी कि your sister, sister S I S T E R question mark. What is the name of your sister, name की स्पेलिंग एन ए एम ई, ये बाई नहीं लगेगा, एन ए एम ई। अगला है नौवां, क्या मराठी वीर नहीं होते हैं, करता है इसमें मराठी, तो मराठी उनके अनुसार लगेगी are, are the Marathi M capital बनेगी, M A R A T H A S, Maratha राजा थे। मराठी कर्ता के बाद नहीं की स्पेलिंग not, वीर की brave B R A V E.
अगला है, क्या वह डरपोक नहीं है? अब कर, करता है इसमें वह तो उसके अनुसार इज लगेगी, इज ही नहीं यानी कि नॉट. डरपोक की coward, is he not a coward, C O W A R D, question mark. आगे देखते हैं, क्या तुम्हारे रिश्तेदार धनी नहीं है? आर लगेगी शुरू में, तुम्हारे रिश्तेदार है इसमें करता, तो योर रिलेटिव्स। अब कर्ता के बाद नहीं की स्पेलिंग आएगी नॉट, और धनी यानी कि rich. Are your relatives not rich, question mark. अगला है, क्या वसुधा तुम्हारी बहन नहीं है? अब वसुधा एक नाम है तो उसके अनुसार इज लग, लगेगी। Vasudha, V A S U D H A, Vasudha, नहीं यानी कि नॉट. तुम्हारी बहन यानी कि योर सिस्टर. अगला है, इस समय मानस कहाँ है? कहाँ, प्रश्नवाचक शब्द पहले आएगा, वेयर, फिर सहायक क्रिया इज. अब करता है मानस, मानस एक नाम है लड़के का, मानस। वेयर इज मानस। इस समय यानी कि एट दिस टाइम, ये हो गया। अगला है, क्या तुम पुलिस ऑफिसर हो? अब करता है तुम यानी, यानी कि आर लगेगी, आर यू. उसके बाद पुलिस ऑफिसर, आप पुलिस ऑफिसर, ऑफिसर की O double F I C E R, are you a police officer, police question mark. अगला है, हमारे राष्ट्रपति कौन है? प्रश्नवाचक शब्द है कौन यानी कि हु इज. और इसके बाद है हमारे राष्ट्रपति यानी कि अवर प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति की प्रेसिडेंट। अभी अभी चुनाव हुए हैं राष्ट्रपति के, तो द्रौपदी मुर्मू बन चुकी हैं राष्ट्रपति, द्रौपदी मुर्मू। ये अगला sentence है सोलहवां, वे लोग कौन हैं? कौन की स्पेलिंग आएगी हु, हु, अब हु आर वे यानी कि दे, हु आर दे, वे, वे लोग, दे माने वे लोग भी होता, वे या वे लोग। हमारे प्रधानमंत्री का क्या नाम है? क्या की स्पेलिंग पहले आएगी, व्हाट इज, क्या है। हमारे प्रधानमंत्री का नाम, द नेम फिर का यानी कि of, हमारी की अवर, प्रधानमंत्री हो की होगी prime minister, prime minister M I N I S T E R, ये हो गया। तो इस तरीके से ये Interrogative sentence कंप्लीट होते हैं। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट है या कोई भी sentence आपको नहीं आ रहा है तो उस sentence को कमेंट बॉक्स में लिखिए और उसका आंसर बता दिया जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।